आज इस वीडियो में आप सभी छात्रों का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे तक्षा दस्मी, विज्ञान विशे में, अध्याय दो, अमल, छारक एवं लवण। इस पार्ट में भी हम ऐसे अनेक पदार्थें जो हमारे दैनिक जीवन में काम आते हैं। उनका आपस में क्या संबंध है, उसका अध्याना में इस पार्ट में करेंगे। जैसे कि आप रोज भोजन करते हो, भोजन कभी खटे स्वातका होता है, कभी कड़वे स्वातका होता है। तो हम देखते हैं कि ये भोजन का खटापन वा कड़वा किस कारण होता है। कभी-कभी भोजन की अधिकता से किसी व्यक्ति को ऐसे डिटी हो जाती है, ऐसे डिटी मतलब आमलता से पीडित हो जाते हैं, तो हम पढ़ेंगे कि हमारे भोजन में, हमारे दैदिक जीवन में कई पधारत ऐसे हैं, जिन में अमली गुण भी होते हैं, और छारी गुण भी होत हैं और जब इनको पानी में गोलगा जाता है इनका जली विल्यों होता है तो उसमें ऐस धन अयान उत्बनन करते हैं और लटमस पत्र होता है सूचक है यह यह आमले में पहल को हम डालते हैं तो यह नीला लटमस पेपर लाल रंग का जाता है आप Síchotra में देखिए यहां पर एक आमलया या नीबू का रस ले लिजी आप और इसमें हमने एक लितमस पेपर ये इसमें डुबोया है पहले ये लितमस पेपर नीले रंगका था आप देखेंगे ये आमलsy के संपर्क में आफा है और ये लाल रंगका हो गया है हम देखते हैं कि जो आमले होते हैं जैसे हाइड्रोक्लोरिकमल, सलफ्यूरिकमल, S2SO4, एसिटिकमल और साइटरिकमल जितने भी खटे पधार्त होते हैं यदि संत्रा है, खट्टा है तो उन सब में ये आमले अवस्ट से पाए जाते हैं इसके बाद छारक भी पाए जाते हैं तो छारक के गुण क्या होंगे इसके अपोजेट है अधिकतर ये, स्वाद में ये कड़वे होते हैं, जल में OH रिनायन देते हैं, देखिए या, यह हम तुल्ना भी कर सकते हैं अमल एजधन आयन देते हैं और चार ओएच रिन आयन देते हैं और ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं यहां देखिए आप चित्र में ये लाल लिटमस पेपर है और ये छारी ये विलियन है जैसे आप साबून ले सकते हैं साबुन का अपयोग आप रोज करते हैं तो उसमें चार मिला हुआ है तो ये देखिए लाल लिटमस पत्र नीला हो गया है ये चार है sodium high ड्रोकसाइट एन एओएच कोएच potassium high ड्रोकसाइट तो इस प्रकार आमल और चार हमारे डैनिक जीवन में कई पधारतों में पाए जाते हैं अब हमें इनकी पहचान करना है अब हम पहचान करेंगे तो इनको हम छूकर या चकर नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये हानी भी पहुँचा सकते हैं हमारी शरीर को आमले तेज होते हैं इस प्रकार हम इनकी पहचान करने के लिए हम कुछ सूचक का उपयोग करेंगे सूचक क्या है बेपधार जो किसी विलियन में अमल और छार की सूचना देंगे अमली माध्या में चारी माध्या में उनका रंग बदल सकता है गंध बदल सकती है तो इस प्रकार लिटमस मैंने अभी पूर्ब में बताया था लिटमस एक प्राक्तिक सूचक है अब हम पढ़ेंगे सूचक के बारे में सूचक तीन प्रकार के होते हैं प्राक्तिक सूचक संसलेशिद सूचक और गंधी सूचक प्राकतिक जैसे आपको नाम से समझ में आ रहा है यह हमें पेड़ पोधों से मिलते हैं आपने हल्दी देखा है यह पीले रंकी होती है और लिटमस यह भी पोधों से मिलता है यह हल्दी और लिटमस अलग-अलग माध्यम में अलग-अलग कलर देते हैं अमली माध्यम में अलग कलर देंगे चारी माध्यम में अलग और इससे हमें ये सूचित करते हैं कि वो पदार्त अमली है या चारी है जैसे हल्दी आपके कपड़ों पर यदि कभी सबजी का दाग लग जाता है तो वो पीले रंग का रहता है वो इसके बार यदि हम उसको तो आप देखते हो कि वो दा कभी-कभी लाल रंग में बदल जाता है तो छारी माध्यम में इसका रंग कैसा हो गया लाल अब हम पढ़ेंगे संसलेशित सूचक ये क्रतिम सूचक भी कहलाते हैं ये मानो द्वारा निर्मित होते हैं जैसे मैथिल ओरेंज फिनोप्थिलिन ये ये भी अमली और चारी माध्यम में अलग-अलग रंग देकर हमें अमली और चारी माध्यम की सूचना देते हैं तीसरा है गंधी सूचक गंधी सूचक जैसा कि आपने देखा कि ये इनकी गंद अमली ये चारी माध्यम में बदल जाती है कुछ गंधी सूचक हैं प्याज, लौंग का तेल, बैनीला, तो इस प्रकार हमें ये सूचक अमल और चारक की क्या करवाते हैं पहचान, तो हम ये लैब में, प्रयोखशाला में, इन सूचक के द्वारा ही अमल और चारक की पहचान कर सकते हैं, अब हमारा अगला विशह है अमल और छारक के रासायनिक कुण कोई भी अमल है उसमें H-धन आयन अवस से पाया जाएगा अभी पूर में बताया है कि अमल H-धन आयन देते हैं और छार OH-धन आयन देते हैं अमल की किसी भी धातू के साथ हम क्रिया करवाएं धातू, सोना, लोहा, सोडियम, पोटिशियम, जिंक, आपने कक्षा नोमी में पढ़ी हैं धातू है तो मालो हम यहाँ पर एक धातू लेते हैं जिंक और यह अमल आप ध्यान से देखेंगे कि यह अमल यह दो भागों में तूटेगा हाइड्रोजन धन आयन और सलफेट रिन आयन और यह धातू सिक्रिया करता है तो यह हाइड्रोजन गैस यहाँ पर उत्पन होती है और लवण बनता है जिंक सलफेट इसको हम एक फार्मूला के रूप में लिख सकते हैं अमल धन धातू इसकर लवण धन हाइड्रोजन गैस कभी भी कोई भी अमल धातू से क्रिया करेगा तो हमेशा लवण और हाइड्रोजन गैस उत्पन होगी यहां हम एक इसी को हम एक प्रयोक्षाला में इस प्रकार क्रिया करके देख रहे हैं यह जो हाइड्रोजन गैस उत्पन हो रही है यह हाइड्रोजन गैस ही है या नहीं इसका हम क्या करेंगे निरिक्षण करेंगे टेस्ट करेंगे देखना आप, यहाँ पर एक परक नली नहीं हुई है, इसमें हमने जिंक की तुकुडे डाले हुए है, यही जिंक, सल्फियूरिक अमल इसमें डाला हुआ है, जब यह आपस में क्रिया होती है, तो हाइड्रोजन गैस उत्पर्न होती है, और यह हाइड्रोजन गैस यह निका में साबुन का पानी रखा हुआ है और वहां से हम प्रभाहित करते हैं नली से और यहां पर हाइड्रोजन गैस हलकी है तो यह उपर जाएगी यहां पर एक जलती हुई मौमबत्ती रखते हैं तो यह देखते हैं जलती हुई मौमबत्ती जैसे ही यह गैस निकलती है जलती हु में हम आगे बढ़ते हैं छारक की धातू के साथ अभी क्रिया सोडियम हाइड्रोकसाइट एन ए ओएच यह धातू है जिंक के साथ क्रिया करता है तो लवड बनता है सोडियम जिंकेट एने टू जैडैनो टू और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती है पूर्म में भी ऐसा ही था कि अमले भी धातू के साथ क्रिया करती थी तो हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती थी धातू कार्बोनेट की अमले से अभी क्रिया नाम देखिए धातू कार्बोनेट एक धातू होगा साथ में उसमें CO3 जुड़ा होगा धातू कार्बोनेट यह हाइड्रोजन क्लोरिक गैस से हाइट्रोक्लोरिक कैस से क्रिया करता है तो देखिए N-ACL पानी और Carbon Dioxide GAS उत्पन होती है तो इस प्रकार यह जो Carbon Dioxide जो कैस उत्पन हुई है यह Carbon Dioxide GAS है या नहीं इसका हम परिख्षन करेंगे देखिए यह Sodium Carbonate HCl आम ले लिया और यहाँ पर CO2, carbon dioxide gas निकलेगी, यह देखिए आप, इस नली से, निकास नली से यह उत्पन हो रही है, और यह इसको हम परक नली में चूने का पानी लेंगे, calcium high dioxide का विलियन लेंगे, तो यह चूने के पानी को दूधिया कर देती है, कौनसी gas? carbon dioxide, यह CaOH whole twice, plus CO2, calcium carbonate बनता है, और पानी उत्पन होता है, यह दूधिया रंग का है, दूध जैसा, यदि हम इस carbon dioxide gas को जादा मात्रा में प्रवाहित करेंगे, तो क्या होगा, कि जो चूने का पानी है, जो दूधिया हो गया था, वो वापस calcium high carbonate में बदल जाता है, और दूधिया रंग पुने, एकदम पारदर्शी विलियन प्राप्त होता है, जल में, घुलन, सील, इस प्रकार हम कह सकते हैं, कि उत्पन होई gas carbon dioxide है, जो कि चूने के पानी को क्या कर देती है, दूधिया कर देती है, अब हम आमल और चारक की आपस में क्रिया करवाएंगे ये भी रासाइनिक गुण है, आमल और चारक का, तो आमल और चारक जब मिलते हैं, तो लवण और पानी बनता है, और इसका एक उधारण देखिया, अमल, SCl और NaOH, लवण बनता है, NaCl और पानी, इस क्रिया को हम कहेंगे उधासेनी करण, अगले क्रिया है, अमल की धात्व अक्साइट के साथ क्रिया, धात्विक मतलब धातु का कोई भी ऑक्साइड ले लिजिया, कौपर अक्साइट, सोडियम ऑक्साइट, मेंगनिशियम ऑक्साइट, और उसमें हम अमल मिलाते हैं, तो ये लवण और जल मिलता है, देखिये, कौपर क्लोराइट का एक नीले रं है ये एक अधातु का हाइड्रोक्साइड है, ये कार्बन डायोक्साइट के साथ क्रिया करता है, ये कार्बन एक अधात्विक अक्साइड है, और ये C-A-O-H-4 है, तो यहाँ पर लवण मिलता है, कैल्शियम, कार्बुनेट और पानी उतपन्न होता है, तो इस प्रकार य में लबन राप्त होते हैं